चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर सी, जो और का क्वेश्चन है, जिनमें आपको विंड लोड फाइंड करना है। एट स्टोरी आपको दी गई है, आ, जो क्वेश्चन नंबर थ्री बी का था डेटा वही आपको यूज़ करना है, आ, जिनका डिस्क्रिप्शन मैंने नीचे लिख दिया है, अगर आप चाहे तो देख सकते हो क्वेश्चन नंबर थ्री बी का डेटा, अदरवाइज यहाँ पे मैंने उनको शॉर्ट में लिख दिया है। General building with the terrain category three, class of structure B and plain ground, plot wind pressure diagram. आपको विंड प्रेशर डायग्राम ड्रॉ करना है, वो ये चीज़ आपको याद रखिएगा। तो मैंने शॉर्ट में यहाँ पे लिख दिया है, तीन बेस थे वहाँ पे, एक्स डायरेक्शन में टोटल 7.5 मीटर का था, वाई में भी सेम डायमेंशन था, बीम साइज दे दी गई थी आपको, लोकेशन वहाँ पे अहमदाबाद आपको दिया गया था और हाइट है आपकी थ्री मीटर। चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं, डिजाइन ऑफ विंड स्पीड की बात, बात करें तो V Z equal to V B K one K two K three, ये चीज़ आपको one eight nine three, sorry one eight nine three में नहीं, एट सेवेंटी फाइव में मिल जाएगी। एट सेवेंटी फाइव जो विंड का स्पेशल पार्ट थ्री जो है वहाँ से आपको मिलेगी। Page number seven eight and six पर के वन के टू और के थ्री की वैल्यू आपको मिल जाएगी। वहाँ पे चाहिए क्या आपको, ऑलरेडी मैंने विंटर टू थाउजेंड नाइनटीन के क्वेश्चन में बताया गया है, के वन जो है, के टू जो है, के थ्री। अब तीनों में से के थ्री सबसे आसान है क्योंकि वो आपको वन मिलेगा जब आपके पास प्लेन कैटेगरी दिया है। टेरेन कैटेगरी जो देते हैं हम plain ground condition, plain ground condition में के थ्री वन जाएगा, मिल जाएगा आपको। के टू जो है वो डिपेंड करेगा आपकी हाइट पर। के वन है आपको विंड वेलोसिटी से डिसाइड करना है, तो अब देख लीजिएगा K one K two K three, फिर भी नहीं आपको समझ में आ रहा है तो मुझे पूछ लीजिएगा। तो इस हिसाब से आपको वी जेड मिल जाएगा और फिर होगा point six into V Z square. Design wind speed wind load अगर बात करें तो ये है इक्वेशन। सी एफ हमें फाइंड करना होगा। एरिया किस तरह से काउंट करते हैं मैं बताता हूँ आपको। प्रेशर जो है वो यहाँ से फाइंड करना होगा वी जेड। और अब देखिए, अब रिवर्स प्रोसेस में इस चीज़ को देखिए, पी जेड किस पर डिपेंड करेगा तो वी जेड पर, मतलब प्रेशर डिपेंड करेगा वेलोसिटी पर, वेलोसिटी डिपेंड करेगी के टू पर, और के टू है वो डिपेंड करेगा आपकी हाइट ऊपर। रिवर्स से मैंने बात की P Z V Z K two and height. तो इस तरह से आपको टेबल जनरेट करना है जो डिपेंड करता है हाइट पर। चलिए वो देखते हैं, उससे पहले एरिया और सी एफ की भी बात कर लेंगे। चलिए एरिया की बात करें तो आप क्या कर सकते हो, टोटल आपके पास डायमेंशन कितना है 22.5, जिसमें से आपके पास जो एक आपके पास नंबर है, नंबर ऑफ कॉलम, वो वहाँ पे आपको कितने मिल जाएंगे, एट स्टोरी है, one two three four six seven, ऐसे एट स्टोरी के लिए आपको नाइन मिल जाएंगे। तो आप क्या कर सकते हो, वो डिवाइड कर सकते हो और 2.5 मीटर स्क्वायर आप एरिया निकाल सकते हो। वन मीटर हमने कंसिडर किया है कि विड्थ उनकी क्या होगी, वन।
सी एफ जो है वो ए बी और आपका एच पर डिपेंड करेगा। चीज़ ये मैंने रिफ्लेक्ट करके बताई गई थी आपको, आ, जो विंटर 2019 का पेपर सॉल्यूशन था वहाँ पे फिर से यहाँ पे रिफ़र किया हुआ है क्वेश्चन जो आपको वहाँ था वही चीज़ यहाँ रिपीट हो रही है। आपको फिगर फोर ए देखनी है जब आपके पास एच बाई बी का रेशियो वन से ज़्यादा हो। 875 में आपको ये चीज़ मिल जाएगी। पेज नंबर 35 है। सी एफ 1.25 मैंने कंसिडर किया है। नहीं समझ में आ रहा है तो मुझे व्हाट्सअप कर दीजिएगा। अब यहाँ फोर्स के लिए वैल्यू पुट करते हैं 1.25 जो हमने कंसिडर किया, 2.5 यहाँ से, और पीडी जो है वो आपका डिसाइड होगा वीजेड, और वीजेड डिसाइड होगा आपका कहीं ना कहीं एच पर, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। चलिए, तो उस हिसाब से हमें एक टेबल जनरेट करना है जिसमें हाइट होगी, के टू होगा, वीजेड होगा, पीजेड होगा, एफ, और ये न्यूटन में मिलेगा, उनको कन्वर्ट कर दिया है किलो न्यूटन में। और वहाँ पे भी बताया था मैंने, यही चीज़ यहाँ पे रिपीट की है। आपको क्या करना है, उनका डिफरेंस साथ में ही ले लेना है। चलिए, 10 मीटर, 15, 20, 30, ये चीज़ कहाँ से आई, तो आपको 7 और पेज, पेज नंबर 8 और 7 में आपको दिख जाएगी ये चीज़। के टू का कैलकुलेशन जहाँ पे लिखा हुआ है वहाँ पे 10, 15, 20 और 30 का आपको ये हाइट मिल जाएगी। उसके सामने आपको के टू की वैल्यू मिलेगी one, one point zero five, one point zero seven, one point one two. कृपया आप चेक कर लीजिएगा एट सेवेंटी फाइव थ्री में, पार्ट 3 में। अब वी जेड की वैल्यू 39 कैसे आई, तो आपके लिए वी जेड का इक्वेशन आप अगर आगे देखिए तो कुछ इस तरह से था, 39 इंटू के टू, तो के टू वन है तो आपका आंसर 39 मिल जाएगा। इसी तरह से 1.05 है तो यहाँ पे 1.05 मल्टीप्लाई करेंगे तो 41, 42 और, अ, 44 मिल जाएगा आपको। अब पी जेड की बात करें तो पी जेड के लिए point six into V Z square है, मतलब पॉइंट सिक्स इंटू इनका स्क्वायर कर दीजिएगा तो आपको 912 मिल जाएगा। फिर 41 का square into point four, six कर दीजिएगा तो 1008 मिल जाएगा। और इस हिसाब से आपको फाइनली फोर्स फाइंड करना है, जो विंड फोर्स है वो 3.125 यहाँ से आपको मिल जाएगा। पीडी जो ये जो लास्ट आपकी लाइन है, पीजेड बोल सकते हो यहाँ पे आप, तो पीजेड मतलब कि आपकी वैल्यू 912 से 2.6 से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो इस तरह से आपको न्यूटन में मिलेगा और उनको डिवाइड बाय 1000 कर दीजिए तो आपको किलो न्यूटन में मिल जाएगा। और डिफरेंस फाइंड कर लिया है यहाँ इन दोनों का, अप्रोक्सीमेटली ये 0.3 हो रहा है, ये 0.15 हो रहा है और नियर अबाउट 0.33 हो रहा है। ये आपको कोरिलेशन जो करना है उनमें काम आ सकता है। तो चलिए लास्ट टेबल जो चाहिए आपको मेन टेबल है जहाँ से आपको विंड डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम मिल सकेगा। तो नोड की बात करें तो स्टार्ट करेंगे ग्राउंड लेवल से, फिर 1 1 2 2 up to the 8 level.
First level zero to one point three किस तरह से हम काउंट करते हैं मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है जब हम बात की थी 2019 के विंटर के पेपर में। इसी तरह से आपको काउंट करना है ज़ीरो टू वन पॉइंट थ्री। वहाँ पे कुछ वैल्यू चेंज आ रही थी क्योंकि वहाँ पे फाइव मीटर का नीचे बेस था आपका, अगर आप याद करिएगा उस चीज़ को यहाँ अगर कंपेयर करिएगा तो देख लीजिएगा वहाँ पे आपको फाइव मीटर का था, यहाँ पे आपको बेस है पॉइंट ओनली। देख लीजिए मैं कहाँ, मैं किस तरह से इसको काउंट कर रहा हूँ। आपके पास थ्री बाई टू करना है पहले, फिर माइनस करना है आपको पॉइंट टू, तो आपको वन पॉइंट थ्री मिल जाएगा। ओके, पॉइंट टू इसलिए मैं कर रहा हूँ क्योंकि मैंने एज्यूम किया है फोर हंड्रेड का आपका बीम है। चलिए, तो इस हिसाब से इन दोनों का एवरेज कर लीजिए आपको, तो टू पॉइंट एटी फाइव आपको यहाँ पे टू पॉइंट एटी फाइव कहाँ से ले रहा हूँ, ये देखिए ज़ीरो पर है, तो आपका प्रेशर वैल्यू जो आ रही थी वो थी आपकी टू पॉइंट एटी फाइव। अब पॉइंट लोड के लिए बात करें तो इनका जो भी डिफरेंस है मल्टीप्लाई इनके साथ कर दीजिए, मतलब one point three into two point eighty five, यहाँ लिख रहा हूँ one point three into two point eighty five, आप कर दीजिएगा आपको थ्री पॉइंट सेवन मिल जाएगा। अब क्या करना है, बस आपको तीन ऐड कर देना है, तीन मीटर, क्योंकि यहाँ पे स्टोरी हाइट सेम है आपके लिए, ये एक आसानी है आपके लिए कैलकुलेशन करना। हर बार तीन ऐड कर दीजिएगा तो ये स्टोरी लाइन आपको मिल जाएगी। अब बात करते हैं यहाँ पे प्रेशर तो 1.5 मीटर है तो 2.85 ही आएगा, 4.5 के लिए भी यही आएगा, 7.5 के लिए यहाँ देख लीजिए आप अप टू 10 मीटर, तो देख लीजिए यहाँ 10.3 आ गया, मतलब चेंज हुआ कुछ, 10.3 आ गया। जब तक बात थी 7.3 आपका ये कांस्टेंट हो सकता है, बट जब 10 से ज़्यादा हुआ तो 10 से ऊपर गए तो आपको कोरिलेशन यहाँ यूज़ करना है। मैंने वो सिंपल से वो बात यहाँ रिप्रेजेंट कर दी है। टोटल पाँच का डिफरेंस था, टेन और फिफ्टीन देख लीजिएगा, पिछले वो पेज में आपको मैंने दिखाया था, पहले थे टेन फिर आता था फिफ्टीन, तो पाँच वहाँ पे डिफरेंस आपको मिल जाएगा जो हाइट का डिफरेंस है। और पॉइंट थ्री जो था वो आपका फोर्स का डिफरेंस था, ये मैं लिख रहा हूँ फोर्स के लिए एफ, यहाँ लिख रहा हूँ एच। अब हाइट कितनी है आपकी, ये एट पॉइंट थ्री है ओनली, तो पॉइंट थ्री के सामने कितना मिलेगा, तो जो वैल्यू मिलेगी उनको आपको ऐड कर देना है टू पॉइंट एटी फाइव में। इस तरह से आप डायरेक्टली ये चीज़ फाइंड कर पाओगे। और दोनों का जो डिफरेंस है यहाँ पे तो बहुत आसानी है आपके लिए, two point eighty five into three कर दीजिएगा, two point eighty seven into three कर दीजिएगा, तो ये चीज़ आपको मिल जाएगी। और लास्ट बात करते हैं इनके डायग्राम के बारे में, तो ये है विंड प्रेशर डायग्राम। 3.70 आपको सबसे ग्राउंड लेवल पर मिल रहा है, फिर eighty eight point fifty five, फिर यहाँ पे एट पॉइंट फिफ्टी फाइव और फिफ्टी फाइव मिल रहा है, यहाँ पे फिफ्टी फाइव है, सिक्स मिल रहा है, सिक्सटी वन लिखा है मैंने, नाइन पॉइंट फोर्टी फाइव, और जिस तरह से लास्ट में आपको टेन पॉइंट थर्टी यहाँ पे दिख रहे होंगे, यही चीज़ मैंने रिप्रेजेंट किया है। इनको कहते हैं हम विंड डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम, जो आपको सेवन मार्क्स के लिए पूछा गया था।